नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका new utkarsh IAS YouTube channel में। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जो आसपास प्रदूषण फैला हुआ है उसके बारे में हम देखेंगे कि एक अजीब सी एक कोहरे की धुंध सी छाई हुई है, स्मोक हर तरफ दिख रहा है और ऐसा लगता है कि जैसे सांस लेने में सबको प्रॉब्लम हो रही है। दिल्ली हो, लखनऊ हो, कानपुर हो, वाराणसी हो, पटना हो, इन सभी शहरों के आप देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा विजिबिलिटी काफ़ी कम हो गई है और अजीब सी एक धुंध सी छाई हुई है। लेकिन इस धुंध के पीछे कारण क्या है, आखिर ये वायु इतनी क्यों प्रदूषण हो गई है कि वो सांस लेना दूभर होता चला जा रहा है। एडवाइजरी वगैरह जारी की जा रही है। दिल्ली में जैसे आप देखेंगे तो काफ़ी ऐसा नहीं है दिल्ली की समस्या है, समस्या हर जगह, लेकिन थोड़ा दिल्ली को ज़्यादा तवज्जो दी जाती है क्योंकि राजधानी है इसलिए। लेकिन हम देखेंगे कि आखिर ये समस्या नवंबर के महीने में ही क्यों आ जाती है। आखिर आप देखेंगे जैसे हम लोगों के पेपर में सुनने को मिलता है कि पराली वगैरह जलाई जा रही है, ये इस वजह से ऐसा हो रहा है। लेकिन सिर्फ यही कारण आखिर ये नहीं है। अगर जो आप देखेंगे तो दूसरी साइड अगर जो आप देखें तो मार्च के महीने में भी आप देखेंगे तो ऐसी घटनाएं आपको देखने को मिलती हैं। थ्रेसर वगैरह चलते हैं, गेहूं की खूब कटाई होती है, लेकिन तब ये समस्या इतनी विकराल रूप धारण नहीं करती है। लेकिन आखिर ऐसा क्यों है कि नवंबर में ही ऐसा होता है? हम इसका एक भौगोलिक दृष्टि की तरफ से आप देखेंगे, भौगोलिक आधार पर अर्थात भूगोल की दृष्टि से हम इसको समझने की कोशिश करेंगे। आखिर इसमें भूगोल की क्या महत्ता है जिस आधार पे आप समस्या नवंबर में ही ये विकराल बन रही है उसके बारे में हम देखेंगे। और ये समस्या क्यों मई जून के महीने में या उधर जनवरी फरवरी मार्च में अप्रैल में क्यों नहीं होती उसके बारे में भी हम देखेंगे और पूरा इसका विश्लेषण करेंगे शुरुआती ठंडी में ही ऐसा क्यों होता है। बाकी आप जो आप टीवी वगैरह में देख रहे होंगे और भी जगहों पर आप पढ़े होंगे तो आपको देखने को मिल रहा होगा एयर क्वालिटी इंडेक्स काफ़ी बेकार चल रहा है और देख रहे होंगे पी एम टू पॉइंट फाइव हो, पी एम टेन हो, ये काफ़ी ज़्यादा प्रदूषित हो गए हैं। मतलब काफ़ी ज़्यादा इनकी आप देखेंगे तो इन्वायरमेंट में बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, जिससे सांस लेने में समस्या हो रही है। इसका हम एक वैज्ञानिक आधार पर अर्थात कहें कि भौगोलिक आधार पर इसका हम पूरा आपको विस्तृत रूप से बताएंगे कैसे एक सूर्य इसके पीछे जिम्मेदार है। अर्थात कहेंगे कि इसकी पूरी जिम्मेदारी हम देखेंगे कि आम आदमियों की तो है ही, बाकी आप देखेंगे कि तो सन की क्या इस पर जिम्मेदारी है, किसकी वजह से ऐसा होता है। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले हमें जानना जरूरी है कि हम लोग देखते हैं कि सब कुछ प्रेशर पे डिपेंड करता है। भूगोल पूरा अगर जो आप देखेंगे तो हवा वगैरह चलना ये सब कुछ क्या है, प्रेशर पे डिपेंड करता है, ताप पर, ताप पर डिपेंड करता है और प्रेशर पे डिपेंड करता है। और जान ही रहे जहाँ पर ताप अधिक होगा वहाँ पे प्रेशर लो होगा, जहाँ पे ताप कम होगा वहाँ पे प्रेशर हाई होगा। तो ये एक बेसिक चीज़ें हैं, इनको आप समझ लीजिए। जहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा वहाँ पर ताप क्या होगा, कम, टेम्परेचर ज़्यादा होगा वहाँ पर दाब अधिक होगा, और जहाँ पर टेम्परेचर कम होगा वहाँ पर दाब अधिक होगा। अर्थात लो प्रेशर अगर जो है अर्थात निम्न ताप है वहाँ पर आप देखेंगे तो हाई टेम्परेचर होगा, अर्थात लो प्रेशर तो हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर तो लो टेम्परेचर, ये दोनों बातें आप याद रखिए। लो प्रेशर तो हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर तो लो टेम्परेचर अर्थात निम्न दाब। तो जब निम्न दाब होगा तो निम्न दाब की स्थिति में देखेंगे तो तापमान अधिक होगा और उच्च दाब की स्थिति में देखेंगे तो तापमान अधिक होगा। इन दोनों बातों को आप याद रखिएगा। तो मतलब कहने का मतलब है जब ताप अधिक हो जाता है तो वायु क्या होती है, गर्म हो जाती है। ताप अधिक तो वायु गर्म हो जाएगी, जब गर्म हो जाएगी तो धीरे धीरे ऊपर की ओर उठना शुरू कर देती है। सब कुछ यहीं से बिल्कुल बेसिक चीज़ें आप याद रखिए, तभी आपको समझ में आ जाएगा कि आखिर दिल्ली वगैरह लखनऊ वगैरह में ऐसी कंडीशन क्यों है। तो जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता है, जब जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा तो हवा क्या होती है, हल्की हो जाती है और उसमें आप देखेंगे तो जो उसके कण हैं वो दूर जाने लग जाते हैं। आप पानी को उबलते हुए देखिए, जब पानी जब उबलता क्यों है, पानी के आप देखेंगे पानी जब उबलता है तो नीचे का पानी ऊपर की ओर आता है। आप कभी उबलते पानी को देखिए या चाय बनाते हुए देखिए तो आप देखेंगे तो जब चाय उबलती है तो पानी नीचे का जो होता है चाय वो ऊपर की ओर आती है, बुलबुले ऊपर की ओर आने शुरू हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि जो नीचे का टेम्परेचर अधिक होता है, जब टेम्परेचर अधिक हो जाता है तो वो ऊपर की ओर जाता है, क्योंकि उसका वो ऊपर की ओर आना शुरू कर देता है। जब ऊपर की ओर अर्थात वो फैलता है, अर्थात जब ये टेम्परेचर अधिक हो जाता है तो वह हवा क्या हो जाती है, विरल हो जाती है और ऊपर की ओर ये उठना शुरू कर देती है, ऊपर की ओर उठते उठ जाती है, काफ़ी ऊंचाई तक ये चली जाती है। इसी आप देखेंगे वर्षा वगैरह सब कुछ उसी पर डिपेंड करता है। लेकिन ऐसी कंडीशन आप बात अगर जो हम सिर्फ शहरों की करेंगे, <coughs> शहरों की अगर जो हम बात करेंगे तो शहरों में क्या होता है कि शहरों में बहुत सी प्रक्रियाएँ होती हैं। अर्थात देखेंगे तो गाड़ियां वगैरह भी चलती हैं, गाड़ियों के साथ साथ आप देखेंगे तो बहुत से कारखाने वगैरह जितने भी होते हैं सब शहरों में ही स्थापित किए जाते हैं। शहरों में स्थापित किए जाते हैं, इस वजह से क्या होता है, शहर का टेम्परेचर हमेशा कैसा ज़्यादा बना रहता है। शहर का टेम्परेचर क्या होता है, ज़्यादा बना रहता है। जब टेम्परेचर शहर का ज़्यादा बना रहता है तो जो ये मैंने शहर बना रखा है और ये क्या है, गांव का परिदृश्य, ये क्या है, शहर है, ये क्या है, गांव है। इन दोनों फिगरों को आप बना लीजिए या समझ लीजिए, अभी इसी के जरिए मैं आपको पूरा समझा देंगे कि कैसे होता है। शहर में जब टेम्परेचर अधिक होता है, जब टेम्परेचर अधिक होगा तो इसकी हवा क्या होगी, ऊपर की ओर जाएगी। हवा क्या होगी, ऊपर की ओर जाएगी। ऊपर की ओर जाने के बाद में ये क्या होगी, एक जब हवा जब ऊपर गर्म हवा ऊपर की ओर चली जाएगी और यहाँ पर देखेंगे तो कई कारखाने वगैरह लगे होते हैं, गाड़ियाँ वगैरह काफ़ी चलती हैं, तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा गर्मी हो जाती है, तो उसके ऊपर एक द्वीप सा बन जाता है, अर्थात उष्मा द्वीप जिसको बोलते हैं। तो इसको आप याद रखिएगा, हीट आइलैंड के नाम से जानते हैं। ये उसके ऊपर एक शहरों के ऊपर बन जाता है और जब ये शहरों के ऊपर ये बन जाता है हीट आइलैंड, तो आप देखेंगे तो सिर्फ अगर जो इसमें आप देखेंगे सिर्फ उष्मा ही उष्मा होती तब तो, तो चलो ठीक था, लेकिन उष्मा के साथ साथ इसमें बहुत से ऐसे पार्टिकल्स होते हैं, आप देखेंगे धुआं वगैरह या और धूल वगैरह, ये सब कण वगैरह क्या होते हैं, आप देखिए रोडें वगैरह इतनी ख़राब होती है तो आप कोई गाड़ी चलती है तो करीब धूल उड़ती है। तो कहने का मतलब यह है कि जब ये, ये सब प्रक्रियाएं वगैरह धुआं वगैरह भी क्या होता है इसके साथ ऊपर उठता चला जाता है और ये भी क्या होता है आ, आसमान में ये आ जाता है। तो एक क्या होता है कि अजीब सी एक लेयर सी जमने लगती है, आपको एक चीज़ें दिखाई पड़ेंगी। इसी को हम जब ये अभी अगर जो जो तापमान आया था तो इसको हम तापीय द्वीप कह दिए, अर्थात जो टेम्परेचर ऊपर हाई हो गया। लेकिन इस टेम्परेचर के साथ साथ में जब इसमें प्रदूषण के कारण, अर्थात आप देखेंगे तो धुआँ वगैरह और धूल के कण वगैरह भी जब ऊपर की ओर चलते चले जाते हैं तो एक अजीब सा एक गुम्बद बन जाता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, प्रदूषण गुम्बद। प्रदूषण गुम्बद इसको बोल देते हैं। वही जिसमें वही ये तापीय द्वीप है जिसमें ऊपर की ओर क्या हो गया, प्रदूषण के कण आ गए, जिससे इसको प्रदूषण गुम्बद का निर्माण हो गया। लेकिन जब ये ऊपर की ओर यहाँ की जब हवा जो थी वो ऊपर उठ गई, अर्थात गर्म हवा जो थी वो ऊपर उठ गई, तो इसका स्थान लेने के लिए गांव की तरफ से क्या होगी, या आसपास के गांव नहीं तो आसपास के क्षेत्र में जो उपांत के क्षेत्र, नगरीय उपांत के आसपास के जो क्षेत्र होते हैं उनसे जो क्या होती है, हवा शहर की तरफ आना शुरू कर देती है। अर्थात ये जो आसपास के क्षेत्रों में हाई प्रेशर है, क्योंकि यहाँ पे टेम्परेचर क्या है, लो है, इसकी यहाँ टेम्परेचर अधिक हो गया तो यहाँ पे लो प्रेशर हो गया, यहाँ पे टेम्परेचर अधिक तो इसलिए हवा चलना शुरू कर देगी अधिक से कम की ओर। अर्थात यहाँ से क्या होगी, हवा इस तरफ आना शुरू कर देती है, गांव से इस तरफ आना शुरू कर देती है। तो ये क्या होगी, ये चक्रीय क्रम चलता रहता है इस तरीके से। लेकिन इसमें जिम्मेदारी सन वगैरह की कैसे होती है, सूर्य वगैरह की इसमें कैसे भाग लेते हैं, अर्थात कहें कि तो कि इसमें कैसे सूर्य की जिम्मेदारी है कि ये गर्म ठंडियों के मौसम में ही ऐसा होता है, तो इसके बारे में हम इस फिगर के जरिए समझते हैं। ये एक मैंने पृथ्वी का एक मैप बना रखा है, एक ग्लोब कह सकते हैं। तो ये इस पे आप देखिए, इससे आप देख रहे हैं ये जीरो डिग्री लाइन है, ये साढ़े तेईस डिग्री, इधर साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ और साढ़े तेईस डिग्री साउथ है, बीच में एक जीरो डिग्री लाइन इक्वेटर है। आप जानते हैं कि जब सूरज कर्क रेखा पर, अर्थात जो ये, ये कैंसर लाइन है और ये इक्वेटर है और ये कैप्रिकॉर्न है, ये कैंसर लाइन अर्थात जब कर्क रेखा पर जब सूरज आ जाता है कर्क रेखा पर, तो जान रहे हैं कि जब, जब टेम्परेचर अधिक होगा तो वो क्या होती है, हवा काफ़ी तेजी से ऊपर उठ जाती है, काफ़ी ऊंचाई पर चली जाती है। इसलिए जब काफ़ी ऊंचाई पर चली जाती है तो जो ये हवा जो मैंने बताया था, जो गुम्बद बन रहा है अर्थात जो प्रदूषण गुम्बद है, ये काफ़ी ऊंचाई तक चला जाता है। हवा क्या होती है, काफ़ी ऊंचाई तक चली जाती है, काफ़ी ऊंचाई तक चली जाती है। तो ये गुम्बद हमें जो बना हुआ है प्रदूषण गुम्बद, ये हमें प्रतीत नहीं होता है। लेकिन ये तब की कंडीशन है जब हम मार्च, अप्रैल, मई, जून इन सब महीनों की बात करते हैं तब। लेकिन जैसे ही सूरज साउथ हेमिस्फीयर में जाता है, अर्थात जब दक्षिणी गोलार्ध में सूरज चला जाता है सितंबर, अक्टूबर, नवंबर के महीने में जब सूरज इस तरफ चला आता है, तो यहाँ पर जो, क्योंकि यहाँ पे अब क्या हो रही है, तिरछी किरणें पड़ रही हैं, टेम्परेचर उतना हाई नहीं हो पा रहा है। जब टेम्परेचर हाई नहीं हो पा रहा है तो यहाँ की जो हवा है वो एक जब बहुत ज़्यादा गर्म नहीं हो पाएगी तो हवा एक लेवल पर आकर के रुक जाएगी, अर्थात वो क्या होगी, उस, उसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई हो नहीं पाएगा और वो टेम्परेचर हाई नहीं हो पाएगा तो प्रेशर उसका भी हाई रह, रहेगा। अर्थात इस कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर जब हवा गर्म नहीं हो पाई तो ऊपर ऊंचाई तक ज़्यादा उठ नहीं पाएगी। जब ऊपर ऊंचाई तक वो ज़्यादा उठ नहीं पाएगी तो कंडीशन ऐसी बन जाएगी कि हवा पूरी नीचे ही रहेगी। तो जो प्रदूषण, मान लीजिए जैसे पहले जो हवा थी वो एक किलोमीटर तक ऊपर उठ जा रही थी, मान लीजिए शायद दो किलोमीटर तक ऊपर उठ जा रही थी गर्मियों के मौसम में, ये जो हवा वगैरह जो प्रदूषण वगैरह था ये सब कहाँ तक पहुंच जा रहा था, दो किलोमीटर तक पहुंच जा रहा था, क्योंकि यहाँ पर जो प्रेशर था वो हाई था, सॉरी प्रेशर जो था वो लो था, टेम्परेचर हाई था, टेम्परेचर क्या था, हाई था। लेकिन जैसे ही यहाँ पर सूरज जब दक्षिणी गोलार्ध में पहुंचेगा तो जो ये टेम्परेचर यहाँ का क्या होगा, कम ही रहेगा। तो जो हवा जो ऊपर की जो दो किलोमीटर तक ऊपर जो ऊपर उठ जा रही थी ये अब कितने पर रह जाएगी, मान लीजिए 500 मीटर तक रह जाएगी। तो जो प्रदूषण के कण थे वो पहले तो दो किलोमीटर तक फैले हुए थे ऊपर तक, इसलिए आपको बहुत ज़्यादा विजिबल नहीं दिखते थे, अर्थात तो बहुत ज़्यादा आपको धुंध का रूप वो नहीं ले पाते थे। लेकिन जब वो घट करके मान लीजिए इतनी दूरी पर सौ कण थे, मान लीजिए क्या हो गए, सौ कण थे, एग्जाम्पल के रूप में बता रहा हूं, दो किलोमीटर में, तो दो किलोमीटर में सौ कण हुए तो काफी दूर तक आपको चले गए तो दिखाई नहीं पड़े। लेकिन जब यही सौ कण 500 मीटर में आ जाएंगे तो आपको काफी ज्यादा इनकी विजिबिलिटी, अर्थात कहेंगे कि धुंध सी नुकसान ज्यादा करेंगे, आपको चीजें सब कुछ दिखाई देगा कि ऐसा हो गया है। तो ये चीज याद रखिएगा, क्योंकि ठंडियों के मौसम में क्या होता है, सूरज की किरणें तिरछी पड़ती हैं, सूरज की किरणें तिरछी पड़ने की वजह से टेम्परेचर यहाँ का लो ही रहता है। टेम्परेचर जब लो रहता है तो हाई प्रेशर की स्थिति बनी रहती है और हवा जो है काफ़ी ऊंचाई तक वो नहीं पहुंच पाती है। जब हवा काफ़ी ऊंचाई तक नहीं पहुंच पाती है, इस वजह से क्या होता है, ये नीचे ही रहने की वजह से क्या होता है कि ये जो विजिबिलिटी है काफ़ी कम हो जाती है और आपको एक धुंध की लेयर एक दिखाई पड़ती है। लेकिन बात यह है कि ये नवंबर के महीने की चीज़ें आपको समझ में आ गई हों कि नवंबर में ऐसा क्यों होता है। लेकिन और भी इसमें चीज़ें हैं कि ए, आसपास की कौन सी ऐसी प्रक्रियाएं होती हैं जिनकी वजह से ये ऐसी कंडीशन और ज़्यादा प्रभावकारी हो जाती है, जिसमें हम देखेंगे तो एग्जाम्पल के तौर पर ले लीजिए दिल्ली। दिल्ली है, दिल्ली के आसपास पे हरियाणा का क्षेत्र, पंजाब का क्षेत्र आप ले लीजिए। मान लीजिए ये दिल्ली है, ये क्या है, हरियाणा पंजाब का क्षेत्र है। तो हरियाणा और पंजाब के क्षेत्र में क्या हो रहा है, मान लीजिए खूब पराली वगैरह जो जलाई जा रही है, यह इसलिए होता है क्योंकि आजकल क्या हो गई, मशीनें वगैरह आती हैं। मशीनें क्या करती हैं कि मान लीजिए जैसे ये पेड़ है, ये क्या है, कोई पेड़ है, ये मान लीजिए धान का पेड़ है, ये धान का क्या है, पेड़ है। तो पहले क्या होता था, किसान जो थे वो पूरा काट लेते थे यहाँ से और काट करके उसकी पिटाई कर ली जाती थी धान की, तो धान अलग और उसका जो साथ में जो पराली निकलती वो अलग। लेकिन अब क्या होता है, इसको गांव में पैरा बोलते हैं। तो ये क्या होता है, ये अलग हो जाता था, इसको चारे के रूप में यूज कर लिया जाता था। लेकिन जब आजकल जो मशीनें, जैसे धान काटने की मशीन आती है, वो क्या करती है, इसको यहीं से काट देती है, ऊपर ऊपर का पोर्शन काट देती है और ये वाला जो हिस्सा है वो बचा रह जाता है। जो ये वाला हिस्सा बचा रह जाएगा, ऊपर ऊपर का पेड़ कट जाएगा, तो इसको किसान दोबारा तो काटेंगे नहीं, इसको क्या करेंगे, काटेंगे तो है नहीं इसको दोबारा, क्योंकि ये यूजलेस है। इसलिए क्या किया जाता है, उनकी नेक्स्ट फसल जो आने वाली होती है, जैसे रबी की फसल आने वाली होती है, इसलिए इसका क्या किया जाता है, इसको पूरे खेत में आग लगा दी जाती है। तो ये जो है ये जल जाता है। जब जल जाता है तो जलने की वजह से किसानों को अगली फसल के लिए टाइम मिल जाता है और फटाफट उसकी बुआई कर ली जाती है, क्योंकि अगर जो इसको जोतेंगे और उसमें खर्च ज़्यादा आता है, जुताई कर दी जाए या उसको तो उसमें खर्चा वगैरह ज़्यादा आ जाता है, लेकिन जलाने से कोई खर्च नहीं होता और ये भी एक उनकी बचत हो जाती है। लेकिन अब बात यह है कि जो दिल्ली, यहाँ पे दिल्ली पे क्षेत्र को आप ले लीजिए और दिल्ली के आसपास के क्षेत्र को ले लीजिए, तो दिल्ली के आसपास जैसे मैंने बात करूँ हरियाणा या पंजाब की अगर जो हम बात करें तो इस क्षेत्र में जो पराली जलाई जाती है, तो दिल्ली में क्या है, दिल्ली में ऑलरेडी इतने लोग रहते हैं और बहुत सी इंडस्ट्रीज़ वगैरह आपको देखने को एनसीआर के क्षेत्रों में मिलेंगी, अर्थात एक कैसा इंडस्ट्रियल एरिया है। इंडस्ट्रियल एरिया है तो यहाँ पर सीधी बात है, यहाँ पर बहुत सारा धुआं वगैरह निकलता होगा और बहुत सी ऐसी शहरी क्रियाएं होती हैं जिनकी वजह से यहाँ का टेम्परेचर हाई हो जाता है। जब टेम्परेचर हाई, सुनिए सुनिएगा क्यों दिल्ली में ही क्यों पराली तो जलाई जा रही है, आप देखेंगे तो किस तरफ जलाई जा रही है, पराली जलाई जा रही है पंजाब और हरियाणा के क्षेत्र में, तो पोल्यूशन दिल्ली में क्यों फैल रहा है, आइए उसको समझते हैं। दिल्ली के क्षेत्र में जब टेम्परेचर आप देखेंगे, आप यहाँ पर टेम्परेचर क्या होता है, हाई रहता है। हाई किसकी तुलना में, आसपास के क्षेत्रों की तुलना में, जो मैं यहाँ पे समझाने की आपको कोशिश कर रहा हूँ, आसपास की तुलना में, क्योंकि दिल्ली में इंडस्ट्रियल एरिया अधिक होने की वजह से यहाँ पे बहुत सी ऐसी क्रियाएं होती हैं जिनकी वजह से बहुत सी गैसें वगैरह निकलती हैं, कोयला वगैरह निकलता है, इतना पोल्यूशन है और आप देखेंगे गाड़ियाँ वगैरह हैं, बहुत सा धुआं वगैरह निकलता है, तो यहाँ का टेम्परेचर हाई हो जाता है और बिल्कुल यही जो प्रदूषण गुम्बद है ये शहर के ऊपर बन जाता है। जब शहर के ऊपर बन जाएगा, यहाँ की हवा ऊपर की ओर उठ जाएगी, तो इसका स्थान लेने के लिए आसपास की जो आसपास की जो हवाएं हैं, अर्थात आसपास के क्षेत्र की जो पवनें हैं, वो इसकी तरफ चलना शुरू कर देंगी। किसकी तरफ, इसकी तरफ, क्योंकि टेम्परेचर तो आसपास के क्षेत्रों का लो ही है, लो टेम्परेचर है आसपास के क्षेत्रों का, तो धुआं उठेगा तो, लेकिन वो ऊपर ना जा करके, क्योंकि ऊपर गर्मी है नहीं, तो ऊपर वो जाके करेगा क्या, अर्थात ऊपर वो बहुत ज़्यादा जा नहीं पाएगा। उसको एक मार्ग मिल जाता है दिल्ली का, तो जो ऊपर उठा हुआ जो धुआं जो था पंजाब और हरियाणा से जो धुआं उठ रहा है, वो ऊपर ना जा करके इस तरीके से मुड़ जाता है, क्योंकि उसको लो प्रेशर यहाँ मिल गया, ऊपर वो जा नहीं सकता, लो प्रेशर उसको यही मिल गया है, इसलिए वो क्या करेगा, इस तरफ मूव कर जाएगा और हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर ये धुआं दिल्ली की ओर पहुंच जाता है। तो दिल्ली के जैसे ही वो दिल्ली के क्षेत्र में पहुंचेगा तो सीधी बात है पोल्यूशन फैलाएगा ही फैलाएगा।
ये तो बात हो गई है पराली वगैरह जलाने की वजह से दिल्ली में ऐसा क्यों होता है, और बहुत सी लोकल विंड वगैरह भी इसमें काम करती हैं, उनको भी आप हल्का सा दिमाग में रख सकते हैं। लेकिन मुख्य कारण ये लो प्रेशर और हाई प्रेशर का ही है, क्योंकि दिल्ली लो प्रेशर, आसपास के क्षेत्रों में हाई प्रेशर, तो पंजाब और हरियाणा की जो धुआं जो उठ रहा है पराली का वो इस लो प्रेशर की ओर आता है, क्योंकि यहाँ का जो लो प्रेशर बनने की वजह से जो धुआं था वो ऊपर उठ गया है, क्योंकि यहाँ पर ऊपर एक आप देखेंगे तो तापीय द्वीप ऊपर बन चुका है। लेकिन अब आइए देखते हैं, यहाँ का जो धुआं था वो धुआं आ गया, और ये धुआं जब इस क्षेत्र में आ गया, ये बहुत ज़्यादा ऊपर तो ये भी नहीं उठ पाएगा, क्योंकि ऊपर तो ऑलरेडी टेम्परेचर लो है ही। तो ये धुआं वहाँ की हवा में मिल जाता है और उस हवा में मिलने की वजह से क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा पोल्यूशन फैला देता है। ये बात सिर्फ दिल्ली की नहीं है, आप लखनऊ को भी ले लीजिए, आप पटना को ले लीजिए, आप वाराणसी को ले लीजिए, आप कानपुर ले लीजिए, जितने भी इंडस्ट्रियल एरिया हैं इन सब में आपको देखने को ये सब बहुत ज़्यादा मिलेगा। और ये सब उत्तर भारत में ही होता है, दक्षिण भारत में ऐसी होता सब कुछ है, लेकिन आपको विजिबल नहीं होता है, क्योंकि टेम्परेचर लो इसी क्षेत्र में होता है, क्योंकि सूरज क्या हो रहा है, दक्षिणायन की स्थिति में जा रहा है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी कि ऐसा होता है। अब आइए देखते हैं और इसके आगे की प्रक्रिया क्या होती है। देखिए अब ये क्या होगा, गुम्बद जो बनी थी ये गुम्बद क्या होगी, अब ये ये जैसे ये गुम्बद क्या होगी, ये बन गई किसी शहर के ऊपर क्या होगी, ये गुम्बद बन गई है। ये क्या है, पोल्यूशन की गुम्बद है, पोल्यूशन की गुम्बद है। लेकिन जब कभी हल्की सी भी हवा चल जाए, आप देखते हैं कि अगर जो हल्की सी हवा चल जाए या बारिश हो जाए तो जो पोल्यूशन पूरा है ये इसमें बारिश की बूंदें क्या करती हैं, इसको नीचे गिरा देती हैं। ये जो छोटे-छोटे पार्टिकल होते हैं धूल के, धुएं के, ये सब क्या होंगे, नीचे चले आएंगे और आपको खूब साफ मौसम दिखता है बारिश होने के बाद। लेकिन अगर जो धुआं चल जाए, अगर जो हवा चल जाती है तो जो प्रदूषण गुम्बद है वो सीधे ना बन करके कुछ इस तरीके से बन जाता है, अर्थात ये हवा की दिशा में मुड़ जाता है ऊपर की ओर, तो इसको प्रदूषण प्लूम बोलते हैं। अर्थात प्रदूषण प्लूम क्या है, प्रदूषण गुम्बद में आप देखेंगे उस क्षेत्र में अगर जब हवा चल जाती है तो प्रदूषण गुम्बद जो है वो हवा की दिशा में क्या होता है, मूव कर जाता है। उस जो मूव किया हुआ प्रदूषण गुम्बद है उसी को प्रदूषण प्लूम के नाम से जानते हैं। तो ये चीज़ आप समझ गए होंगे। अब आइए और चीज़ों को भी हम देख लेते हैं कि आखिर गांव में भी ऐसी कंडीशन है, गांव में आखिर ऐसा क्यों नहीं होता है। गांव में गांव में ऐसा इसलिए नहीं होता है क्योंकि गांव वगैरह में आप देखेंगे तो पेड़ भी लगे हैं, नदियां भी बह रही हैं और सब कुछ है। अभी हम स्मोक की तरफ नहीं है, अभी स्मोक भी आपको बताएंगे, स्मॉग क्या होता है उसके बारे में भी आपको बताएंगे, स्मॉग के बारे में कैसे स्मॉग बन जाता है। और स्मॉग मतलब धूम, स्मोक प्लस फॉग, अर्थात धुआं और फॉग, उसके बारे में भी हम कोहरा के बारे में बात करेंगे, कोहरा वगैरह कैसे बनता है, ठंडिया के मौसम में कैसे उत्तरदायी है, उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे स्मॉग के बारे में। ये तो मैंने एक आपको प्रदूषण का एक ऐसा बता दिया कि कैसे होता है, लेकिन स्मॉग के बारे में भी हम आगे चर्चा करेंगे। अब आइए देखें तापी द्वीप, तापी गुम्बद, प्रदूषण प्लूम आप समझ गए हैं प्रदूषण गुम्बद क्या होता है। अब आइए देखते हैं गांव में क्या होता है कि ये देखिए आप तो पेड़ भी लगे हुए हैं और मकान क्या है, कच्चे बने हुए हैं और कच्चे मकान वगैरह बने हुए हैं और किसी तरीके की कोई इंडस्ट्री वगैरह स्थापित नहीं है, तो वहाँ पे टेम्परेचर हाई नहीं हो पाता है। किसकी तुलना में? शहरों की तुलना में। इस वजह से क्या होती है, गांव की तरफ से हवा जो है वो शहरों की ओर काफ़ी तेज़ी से चलना शुरू कर देती है। लेकिन वो हवा जो है वो जब शहरों की ओर आती है तो शहरों से टकराने की, ऊंची ऊंची बिल्डिंगें हैं, टकराने की वजह से क्या हो जाता है कि टकराने की वजह से ये हवा जो है काफ़ी धीमे हो जाती है। तो इसलिए इन दोनों की तुलना में यहाँ पे हवा कम चलती है। और इन दोनों में तापांतर का अंतर क्यों है ये भी हम देख लेते हैं। मान लीजिए जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आप देखिए, अगर जो मैं बता रहा हूं इसमें से आपको कुछ भी समझ में नहीं आता है तो मैं कमेंट करके बताइए, मैं उसका तुरंत आपको उत्तर दूंगा। अब देखिए जैसे मान लीजिए ये बिल्डिंग है, ये क्या है, बिल्डिंग है, और ये कोई खेत है। यहाँ पे क्या है, ये कोई सूर्योदय यहाँ पर हो रहा है, ये क्या है, सन है, सूर्योदय हो रहा है। अब बताइए इस पे ज़्यादा, इसको ज़्यादा हीट मिलेगी या इसको मिलेगी? ये कोई बहुमंजिला इमारत है जो शहर में बनी हुई है और ये कोई मैदानी क्षेत्र खेत है, सुबह का मौसम है। अब बताइए सुबह के मौसम में किसको ज़्यादा हीट मिलेगी? तो या ये देखते हैं इसको मिलेगी या इसको मिलेगी। आप बताइए, उत्तर में दीजिए कि दोनों में हीट किसको ज़्यादा मिलेगी। तो सीधी बात है कि हीट सबसे ज़्यादा मिलेगी इसको, किसको, बिल्डिंग को। क्यों? क्योंकि बिल्डिंग की लंबाई आप देखेंगे तो ये ज़्यादा है, ऊंचाई अर्थात इसकी आप देखेंगे ज़्यादा है, और जब सन की आप देखेंगे तो इस पर क्या हो रही, तिरछी किरणें पड़ रही हैं और इस पर क्या हो रही, सीधी किरणें पड़ती हैं, इस पर क्या हो रही, सीधी किरणें पड़ती हैं। इस वजह से क्या होता है, इसको हीट भी ज़्यादा मिल जाती है। अब दूसरी बात लीजिए, अब बात करें मान लीजिए दिन की हम बात करें तो मान लीजिए खड़ी दोपहर है, ये हो गई बिल्डिंग और ये हो गया ये, मान लीजिए ये कोई खेत है। अब बताइए किसको ज़्यादा हीट मिलेगी? यहां पर है सन, ये हो गई बिल्डिंग, ये हो गई ये। तो आप देखेंगे तो दोनों को लगभग बराबर मिलेगी, दोनों में क्या हो रही, बराबर मिल रही है, क्योंकि इनकी जो छत, इनकी जो छत है, छत को तो मिल ही रही है और खेत को भी बराबर मिल रही है। अर्थात दोनों की तुलनात्मक दृष्टि से देखेंगे कि शहर का टेम्परेचर बढ़ने के पीछे कारण क्या है, तो आप खेत में आपको एक तो ये तिरछी किरणें भी खूब अच्छे से इनको मिल रही हैं, और ये जो आप देखेंगे ऊर्ध्वाधर किरणें भी जिनके ऊपर ठीक ऊपर पड़ रही हैं, ये भी क्या हो रही हैं, लंबवत किरणें, ये भी ठीक इनके ऊपर पड़ रही हैं। तो दोनों किरणों की पड़ने की वजह से क्या होता है, ये शहर और ज़्यादा गर्म हो जाता है। अब हम बात करते हैं स्मोक की और इस स्मॉग के बारे में, अर्थात धूम्र कोहरा के बारे में। लेकिन एक इसमें और बात मैं आपको बता दूं कि एक चीज़ आपको दिमाग में और भी आती होगी। मान लीजिए आप किसी दिल्ली में रहते हैं या मान लीजिए लखनऊ में रहते हैं आप, या किसी भी ऐसे शहर में रहते हैं, तो जब आप देखेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि जैसे ही धूप निकलती है, धूप निकलती है, धूप निकलने के बाद में क्या होता है कि एक धुंध छटने लग जाती है, अर्थात जो विजिबिलिटी आपको कम हो गई थी वो दिखने लग जाती है, आप देखने लग जाते हैं। लेकिन जैसे ही शाम हो जाती है, अर्थात शाम के पाँच बजेंगे, चार पाँच बजने लगेंगे, सूर्य जैसे ही डूबने की स्थिति में आने लगेगा, अजीब से फिर धुंध छाने लगती है, अर्थात स्मॉग फिर बहुत तेज़ी से होने लगता है। तो आखिर ऐसा क्यों है? ये बिल्कुल वही है क्योंकि जब दिन का समय आता है तो दिन के समय में टेम्परेचर थोड़ा बहुत तो आपको मिलेगा, अर्थात इसको मिलता है ये टेम्परेचर। जब दिन के समय में टेम्परेचर बढ़ता है, आइए देखते हैं इसको थोड़ा सा और देख लें। ये देखें, ये क्या हवा है, ये क्या हवा, ये मान लीजिए ये यहाँ पे सन था, ये जब टेम्परेचर बढ़ा, जब टेम्परेचर बढ़ा तो पूरी हवा का जो, जो ये जो पूरा कोह, जो धूम कोहरा है, जो धूम्र कोहरा छाया हुआ था, ये क्या होगा, जब इसका टेम्परेचर बढ़ेगा तो ये हल्का सा ऊपर उठ जाएगा, ऊपर उठ जाएगा, ये ऊपर उठ जाएगा, तो आपको दिखाई नहीं देगा। लेकिन जैसे ही शाम होगी, सूरज अस्त होने वाला हो जाएगा, अर्थात सूर्यास्त का समय आ जाएगा, तो टेम्परेचर क्या होगा, फिर से लो हो जाएगा। जैसे टेम्परेचर लो होगा और ये जो कोहरा, जो मतलब अच्छा जो धूम्र कोहरा था ऊपर की ओर जो उठा हुआ था, ये फिर नीचे आने लगेगा, क्योंकि इसका टेम्परेचर डाउन हो गया। जैसे इसका टेम्परेचर डाउन हो गया, भारी हो जाएगा और ये फिर ये नीचे की ओर आ जाएगा और नीचे की ओर आ करके <coughs> बिल्डिंग वगैरह के आसपास आपको खूब दिखना शुरू हो जाएगा। तो दिन और शाम के आप दोनों को कंपेयर करेंगे तभी आपको ये चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। दिन और रात में ये कंपैरिजन करके देखिएगा, ये बिल्कुल दिन और रात का ठंडी और गर्मी में कंपैरिजन करके देख सकते हैं। ठंडी और गर्मियों में, अर्थात मार्च के महीने को मान लें अगर जो यहाँ पे गर्मी का टाइम और नवंबर के महीने, अर्थात दिन का टाइम और नवंबर के टाइम को मान लें कि जो शाम का टाइम है, तो दोनों में आप तुलना कीजिए, बिल्कुल वैसे सेम चीज़ें दिखती हैं। अब हम बात करते हैं स्मॉग की। स्मॉग क्या होता है, स्मॉग क्या है, तो आइए देखते हैं स्मॉग है क्या चीज़। स्मॉग अर्थात स्मोक प्लस फॉग, अर्थात धुआं और कोहरे का मिश्रण क्या कहलाता है, स्मॉग, अर्थात धुआं प्लस कोहरा। पहले याद रखिए कोहरा क्या होता है, कोहरा कैसे बनता है, आइए उसको हम समझ लेते हैं। कोहरा कैसे होता है, मान लीजिए कोहरे के अलग अलग प्रकार हैं, लेकिन एक बेसिक तौर पर हम समझेंगे तो कोहरे को देखते हैं। तो आप देखिए, मान लीजिए जैसे ये दिन के समय जैसे ही टेम्परेचर बढ़ता है, तो जैसे मान लीजिए दिन के दिन में जैसे किसी क्षेत्र में आप देखेंगे टेम्परेचर बढ़ेगा तो वाष्पीकरण की प्रक्रिया तो सीधी बात है तो होगी ही। तो वाष्पीकरण की प्रक्रिया होगी, वाष्पीकरण की प्रक्रिया के दौरान क्या होगा कि हवा जो है यहाँ की वो अब नमी लेकर के ऊपर की ओर चली जाएगी, नमी लेकर के ऊपर की ओर चली जाएगी। लेकिन रात में जैसे ही जैसे ही टेम्परेचर कम होगा, जैसे ही जैसे मान लीजिए रात के समय में जैसे ही टेम्परेचर कम हो जाएगा तो ये क्या होगी, छोटी-छोटी बूंदों का रूप धारण कर लेगी, अर्थात ये क्या होंगी, वेपराइज हो जाएंगी। इनकी वजह से क्या होगा, जो ये भाप के रूप में ऊपर उड़ी थी ये क्या हो जाएंगी, इनका सीध ये फिर क्या होंगी, वेपराइज होने की वजह से, वाष्पीकरण होने की वजह से, अर्थात ये क्या होगा, इनका संवहन कह सकते हैं प्रकार से हो जाएगा। तो ये क्या होंगी, छोटी-छोटी बूंदों का रूप धारण कर लेंगे और दिन के समय में ये कोहरे का रूप धारण कर लेंगे, आपको कोहरे के रूप में ये दिखेगा, अर्थात यही क्या है, कोहरा है। लेकिन जैसे ही इस कोहरे में धुआं मिल जाता है, अर्थात स्मॉग मिल जाता है, तो ये क्या होता है, ये धुआं मिल जाएगा तो ये क्या बन जाएगा, स्मॉग बन जाएगा, स्मॉग। तो ये क्या, धुआं और कोहरे का मिश्रण क्या कहलाता है, स्मॉग कहलाता है। लेकिन ये स्मॉग खतरनाक क्यों है, इससे श्वास संबंधित बीमारियां वगैरह बहुत ज़्यादा हो जाती हैं। अब इसमें एक आता है, आपको देखने को मिलेगा फोटोकेमिकल स्मॉग। तो फोटोकेमिकल स्मॉग क्या होता है उसके बारे में भी आपको बता दें। जैसे मान लीजिए रात के समय में जितनी भी खूब गाड़ियां वगैरह चलती थी, गाड़ियां वगैरह चली, गाड़ियां वगैरह चलने की वजह से बहुत सारा धुआं वगैरह ऊपर गया। धुएं में आप देखेंगे तो एस ओ टू है, सी ओ टू है और भी बहुत सी ऐसी गैसें वगैरह रहेंगी। ये क्या करेंगी, आसमान में तैरती रहेंगी। इनमें आप देखेंगे तो किसी भी क्षेत्र में यहाँ पर बहुत सी ऐसी गैसों के साथ साथ वाष्पीकरण की जब प्रक्रिया होती है तो इनमें पानी भी इनको मिल जाता है। तो एस ओ टू जो होता है वो एस ओ टू जो है वो जल के साथ क्रिया करके क्या बना लेता है, एच टू एस ओ four बना लेता है। क्या बना लेता है, H two S O four. H two S O four क्या है, ये सल्फ्यूरिक एसिड है, अर्थात जो एस ओ टू निकल करके जो वाष्पीकरण से निकली हुई एच टू ओ था अर्थात जल था, उससे अभिक्रिया करके एच टू एस ओ four बना लेगा, जो क्या हो जाएगा, एक अम्ल हो जाएगा, एसिड हो जाएगा। लेकिन बाद में और आगे प्रक्रिया के दौरान जब हम देखेंगे तो जब सुबह सुबह का मौसम होता है तो सुबह सुबह मौसम जब इस पर टेम्परेचर अर्थात देखेंगे तो इस पर जब सनलाइट पड़ती है तो इसका क्या हो जाता है, सनलाइट पड़ने की वजह से यही जो धुंध थी वही क्या बदल जाएगी, फोटोकेमिकल स्मॉग बदल जाएगी, जिसमें ओजोन वगैरह, सल्फ्यूरिक एसिड वगैरह के भी आपको पार्टिकल देखने को मिलेंगे। लेकिन जब बारिश होती है तो यही एच टू एस ओ four जो अम्लीय वर्षा के रूप में पृथ्वी पर नीचे गिरने लगता है। तो मैं उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। वीडियो समझ में आया है तो आप कमेंट करके बताइए आपको इसमें क्या नहीं समझ में आया ये भी बताइए। सब कुछ डिपेंड करता है किस पे। एक बार मैं हल्का सा आपको जो पूरा मैंने बताया है इसको एक बार समरी बता दूं। जब जब सूरज उत्तरायण की स्थिति में होता है तो ऊपर टेम्परेचर लो हो जाता है, सॉरी टेम्परेचर हाई हो जाता है। टेम्परेचर हाई होने की वजह से हवा काफ़ी ऊंचाई तक ऊपर उठ जाती है। हवा क्या होती है, काफ़ी ऊंचाई तक ऊपर उठ जाती है। मान लीजिए जैसे ये है, ये यहाँ पे कर्क रेखा पर टेम्परेचर क्या हो गया, यहाँ पर टेम्परेचर हो गया हाई। टेम्परेचर हाई होने की वजह से आप देखेंगे तो ये जो 8 किलोमीटर मान लीजिए या 10 किलोमीटर जितनी भी हवा उठती थी काफ़ी ऊंचाई तक के ऊपर उठ जाती है। जब ज़्यादा ऊंचाई तक उठ जाती है तो यहाँ का जो जितनी भी जो केमिकल वगैरह या कहें कि जितने भी जो पार्टिकल वगैरह थे, प्रदूषण थे, ये क्या होते, काफ़ी ऊंचाई तक ऊपर उठ जाते हैं, अर्थात पूरी हवा ऊपर उठ जाती है। लेकिन जैसे ही सूरज दक्षिणायन की स्थिति में आता है, अर्थात साउथ हेमिस्फीयर में आ जाता है, तो सूरज दक्षिण होने की वजह से कर्क रेखा पर क्या होता है कि टेम्परेचर यहाँ पर लो हो जाता है। टेम्परेचर लो होने की वजह से हवा ऊपर नहीं उठ पाती है। हवा ऊपर नहीं उठने की वजह से क्या हो जाता है कि यहाँ पर प्रेशर यहाँ पर हमेशा हाई बना रहता है। इसलिए पूरा प्रेशर हाई होने की वजह से ये जितने भी प्रदूषण के पार्टिकल हैं या आपको जितना प्रदूषण है सब कुछ देखने को मिलता है। इससे रिलेटेड मैं आपको बताऊं तो आप लखनऊ की स्थिति वगैरह आप देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा दयनीय है और हर तरफ आपको पोल्यूशन दिखता रहेगा। आप देखिए, आप देखेंगे तो लखनऊ के क्षेत्रों में आपको देखने को मिलेगा विजिबिलिटी बिल्कुल ना के बराबर है और हर तरफ पोल्यूशन आपको देखने को मिल रहा है। ये कुछ फोटोज़ वगैरह ये सब लखनऊ के ही फोटो हैं, मैंने खुद खींची हैं, तो इनको आप देखिएगा। ये सभी आपको देखेंगे तो हर तरफ ऐसी कंडीशन बनी हुई है कि ऐसा लगता है कि पूरा एरिया ही पूरा ऐसा पोल्यूशन है, हाँ, सांस लेने में बीमारी होती है। इससे बचाव के लिए मैं आपको बता दूं कि मास्क वगैरह का यूज कीजिए, घर वगैरह की खिड़कियां वगैरह बंद करिए, अनावश्यक सुबह टहलने में ना जाइए। सुबह टहलने की वजह से आपको और ज़्यादा बीमारी हो सकती है क्योंकि सुबह के समय में पोल्यूशन सबसे ज़्यादा हो जाता है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान रखें और आसपास हरियाली रखें। आप देखेंगे कि जैसे ही <clears throat> जैसे जैसे ठंडी बढ़ेगी, ऐसा जैसे जैसे ठंडी बढ़ती चली जाएगी तो आइए तो ये प्रदूषण जो है वो कम होता चला जाएगा। लेकिन ऐसा क्यों है वो भी एक मिनट थोड़ा मैं बता दूंगा आपको, ये भी जान लीजिए कि जैसे जैसे ठंडी बढ़ेगी वो कम कैसे हो जाएगा। मैंने बताया कि जो कोहरा होता है वो धीरे धीरे क्या होता है, नीचे की ओर चलता है। ये क्या होगा, कोई जान रहे हैं कि थर्मल इन्वर्जन हुआ है, इसकी वजह से क्या हो गया, कोहरा वगैरह क्या होता है, नीचे कोहरा बन जाता है और इसकी वजह से क्या होता है, नीचे आना शुरू हो जाता है। अर्थात संघनन कह सकते हैं, जो ये वाटर ड्रॉप थी इनका संघनन होने लगेगा, नीचे कोहरे का रूप धारण कर लेंगे। इसमें भी आप देखेंगे धुआं मिला हुआ है, धुआं मिलने की वजह से क्या होता है कि ये स्मॉग बन जाता है। लेकिन जब कोहरे की परसेंटेज ज़्यादा हो जाती है, कोहरा जब और ज़्यादा अधिक हो जाता है तो जितना धुआं वगैरह है, अर्थात कहें जितना पोल्यूशन वगैरह है, ये सबको नीचे लेकर के चला आता है। ये सब जितने पार्टिकल थे एक वर्षा के रूप में सबको नीचे लेकर के चला आता है। जब नीचे लेकर के चला आता है तो सिर्फ फॉग बच जाता है, स्मॉग नहीं बच जाता है। इसलिए ये भयावह स्थिति आपको नवंबर के महीने में दिल्ली की दिख रही है, आने वाले समय में आपको करीब तीन से जनवरी के महीने में या दिसंबर के महीने में ये आपको पेपर वगैरह में हेडिंगों से गायब हो जाएगा। ये ऐसा क्यों होगा, क्यों होगा? क्योंकि जो फॉग था वो स्मॉग के ऊपर हावी हो जाएगा और जो फॉग होगा वो पूरा नीचे नीचे बैठ जाएगा। वो अर्थात फॉग क्या करेगा, जो पार्टिकल वगैरह है धुएं के, अर्थात धूल के कणों को पूरा नीचे बैठा देगा। तो ऐसी कंडीशन नहीं होगी। आप देखोगे दिल्ली वगैरह में क्या किया जा रहा है, पेड़ों के ऊपर पानी छिड़काव किया जा रहा है, क्योंकि पानी के जब इस समय किसी पेड़ की पत्ती पर आप देखेंगे शहर में तो आपको अजीब सी धूल वगैरह दिखेगी और अजीब से काले काले पार्टिकल आपको देखने को मिलेंगे। वो क्या है, धुआं वगैरह के कण हैं, अगर जो पूरी पत्ती पर जम जाएंगे तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को बाधित कर देते हैं। इस वजह से पानी का छिड़काव उन पर कर दिया जाता है। पानी के छिड़काव करने की वजह से क्या होता है, वो पौधे पुनः प्रकाश संश्लेषण करते हैं।
तो याद रखिएगा ये सब ऐसा होता है। और जो तापीय द्वीप बनते हैं ये एक ऐसी लेयर सी बन जाती है कोहरे की कि आने वाले प्रकाश को भी आप देखेंगे अजीब सी धुंध छाई जाती है, तो इससे प्रकाश अंदर भी नहीं आ पाता है और इसका टेम्परेचर धीरे धीरे डिक्रीज भी होने लग जाता है शहर का। लेकिन शहर में इतनी ज़्यादा क्रियाएं इतनी ज़्यादा होती हैं कि टेम्परेचर डिक्रीज नहीं हो पाता है और सूरज से आने वाली किरणें तो नहीं आ पाती हैं, लेकिन टेम्परेचर बढ़ना इसलिए हो जाता है क्योंकि जो टेरेस्ट्रियल रेडिएशन होता है, जो पार्थिव विकिरण है, वो यहीं पर आकर के ब्लॉक हो जाता है। आप इससे रिलेटेड मेरे दो वीडियो को देखिएगा। एक मैंने वीडियो बनाया है ओजोन परत के ऊपर, दूसरा बनाया है मैंने ग्रीन हाउस इफेक्ट के ऊपर, एक आप वायु प्रदूषण के ऊपर देखिएगा। मैंने इस वीडियो में किसी भी तरीके से आपको P M two point five, P M ten और भी इनसे पार्टिकल्स के बारे में आपको चर्चा मैंने नहीं की है। ये एक प्रदूषण का एक पार्ट है, अर्थात वायु प्रदूषण का सेपरेट पार्ट है। इसके लिए आप मेरी वीडियो देखें, मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है। इस वीडियो के लिंक के डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो में तीनों वीडियो आपको दे दूंगा। तो उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगा तो अपने मित्रों के साथ शेयर जरूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका पुनः बहुत बहुत धन्यवाद।